नमस्कार दोस्तों, मैं संजय डाबरा आप सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत करता हूं डाबरा क्लासेज के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। विद्यार्थियों, आज हम एक ऐसी यूनिट की शुरुआत करने जा रहे हैं जिसमें से हर एग्जाम के अंदर, चाहे वो Railway हो, चाहे वो एस एस सी हो, चाहे पटवार हो, चाहे REET हो, चाहे पुलिस हो, चाहे एस आई हो, चाहे स्टेनो हो, चाहे कोई सेंटर की एग्जाम हो, चाहे कोई स्टेट लेवल की एग्जाम हो, हर एग्जाम के अंदर इस यूनिट में से क्वेश्चन पूछा गया है और उस यूनिट का नाम है कार्य, ऊर्जा और शक्ति। प्रिय विद्यार्थियों, सबसे ज्यादा जो न्यूमेरिकल है, सबसे ज्यादा न्यूमेरिकल कार्य, ऊर्जा, शक्ति और ग्रेविटेशन, गुरुत्वाकर्षण वाली यूनिट में से पूछे गए हैं। दोनों यूनिटों को बहुत अच्छे से समझना है। टोटल ही फॉर्मूले से भरी हुई यूनिट है, न्यूमेरिकल के ऊपर न्यूमेरिकल है। बिल्कुल इसको इतना साधारण बना दूंगा, लेकिन आपको क्लास को बिल्कुल बहुत धैर्य के साथ में देखना है, पूरा देखना है, हर कंसेप्ट आपको समझ में आएगा। तो एक बार हेडिंग पे लगा लीजिए, कार्य, ऊर्जा और शक्ति। यूनिट का नाम है work power energy, कार्य, ऊर्जा और शक्ति, वर्क, एनर्जी और पावर। बिल्कुल हेडिंग लगा लीजिए अच्छे से, शानदार तरीके से। एक एक टर्म्स को समझते चलेंगे आराम आराम से। यहां पर कुछ शब्दावलियों का मैं प्रयोग करूंगा। प्रिय विद्यार्थियों, मैंने एक लगभग पंद्रह या बीस पेज की एक पीडीएफ मैंने आपको भेजी है और उस पीडीएफ का नाम है भौतिक विज्ञान की शब्दावलियां। प्रिय विद्यार्थियों, बात को समझिए, वो भौतिक विज्ञान की जो शब्दावली मैंने भेजी है आपको, अपनी कॉपी के अंदर उन शब्दावलियों को साफ साफ अक्षर में उतार लीजिए, क्योंकि जब तक वो शब्दावली नहीं समझ में आएगी तब तक विज्ञान थोड़ी सी कठिन हो जाएगी। हाँ, हर शब्दावली को मैं बिल्कुल साइड में आपको बताता चलूंगा, लेकिन फिर भी आप उनको एक बार अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए अपनी कॉपी के अंदर। हाँ, मैंने एक पीडीएफ भेजी आपको, और जिन विद्यार्थियों को पीडीएफ नहीं मिली है वो मेरे बयासी तैंतीस पचानवे अस्सी जीरो दो पर फोन करके व्हाट्सएप पर जुड़कर वो पीडीएफ प्राप्त कर सकता है। उसमें शब्दावली है जैसे सदिश राशि किसे कहते हैं, अदिश राशि किसे कहते हैं, दूरी क्या है, विस्थापन क्या है, चाल क्या है, वेग क्या है, त्वरण क्या है, गुरुत्वीय त्वरण क्या है, मतलब उनकी डिटेल नहीं है, शब्दावली है। संवेग क्या है, आवेग क्या है, पलायन वेग क्या है, मतलब शब्दावली है। बाकी की जैसे जैसे यूनिट आती चली जाएंगी मैं उनकी व्याख्या कर रहा हूं, लेकिन कम से कम यार हल्की सी जानकारी तो हमको होनी चाहिए। तो प्रिय विद्यार्थियों, चैप्टर का नाम सजा लीजिए। सबसे पहले हम शुरू करेंगे वर्क को। पहले कार्य पढ़ लेते हैं, उसके बाद में एनर्जी और उसके बाद में पावर या शक्ति। तो आज की क्लास में हम शुरू कर रहे हैं वर्क। तो हेडिंग लगा लीजिए वर्क, प्यारे विद्यार्थियों। चलो अब समझते हैं, बिल्कुल एकदम ओके हो जाइए और सबसे पहले अपनी कॉपी में हेडिंग लगा लीजिए कार्य। कार्य को हम इंग्लिश में बोलते हैं वर्क। चलिए कैसे कैसे क्वेश्चंस यहां से पूछे गए हैं बिल्कुल एक एक करके नोट कराता चलूंगा। प्रिय विद्यार्थियों, हमारी भाषा में मैं बोल रहा हूं ये भी कार्य है, आप पढ़ रहे हो ये भी कार्य है, आप वीडियो देख रहे हो ये भी कार्य है। लेकिन प्रिय विद्यार्थियों, फिजिक्स की भाषा में कार्य एक अलग चीज है। जैसे आप तो कहोगे, जैसे प्रिय विद्यार्थियों मैं इस बोर्ड पर धक्का लगा रहा हूं, इस बोर्ड पर मैं धक्का लगा रहा हूं, मेरे बोलने में तो ऐसा होगा कि मैं कुछ कार्य कर रहा हूं, अरे भाई बोर्ड के धक्का लगा रहा हूं, मैं कुछ ना कुछ कार्य कर रहा हूं। लेकिन फिजिक्स नहीं मानती। फिजिक्स किसको कार्य मानती है हम उसी के ऊपर चर्चा करेंगे। जैसे अभी मैं आपसे कह रहा था मैं इस बोर्ड पे धक्का दे रहा हूं, तो प्यारे विद्यार्थियों आपको बता दूं फिजिक्स कहती है कि आपके द्वारा किया गया कार्य शून्य है। ऐसा क्यों? तो फिजिक्स किसको कार्य मानती है हम उस चीज पर फोकस कर रहे हैं। तो जो विद्यार्थी मेरे यूट्यूब चैनल पे जुड़ा हुआ है उन विद्यार्थियों से कहना चाहूंगा कि बिल्कुल क्लास नोट्स प्राप्त करने के लिए Playstore से डाबरा क्लासेज एप्लीकेशन डाउनलोड करें। Playstore से Dabra classes, D A B R A, Dabra classes एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए और इस एप्लीकेशन पे आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के जो क्लास नोट्स है हाथ से लिखे हुए, वो नोट्स प्राप्त हो जाएंगे। और जो विद्यार्थी एप्लीकेशन पे वीडियो को देख रहा है वो विद्यार्थी मेरा यूट्यूब चैनल डाबरा क्लासेज को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि वहां पे जितने भी कोई वीडियो पड़े हुए हैं, कोई ऑब्जेक्ट टाइप के क्वेश्चनों की सीरीज वहां पर है, वो आप वहां से देख सकते हो डाबरा क्लासेज यूट्यूब चैनल पर। चलिए, ये तो अपनी बात हो गई। अब आते हैं वापस से हमारे टॉपिक के ऊपर। सबसे पहले परिभाषा लिखता हूं कि कार्य किसे कहते हैं, तो अच्छे से समझेंगे चीजों को, कोई जल्दबाजी नहीं। चलिए देखिए प्यारे विद्यार्थियों, कार्य क्या है? बल व विस्थापन। सुनते चलो पहले। बल व विस्थापन के अदिश गुणनफल को, बल व विस्थापन के अदिश गुणनफल को अदिश गुणनफल को कार्य कहा जाता है, कार्य कहा जाता है। एक एक शब्द को मैं समझाऊंगा, जल्दबाजी नहीं। देखिए विद्यार्थियों, परिभाषा में बोला गया है बल, तो एक शब्द आ गया ना। अब आप कहोगे सर बल किसे कहते हैं, इसकी जानकारी हमको हल्की सी होनी चाहिए। इसके ऊपर एक वीडियो और आ रही है बल के ऊपर, बल व गति के नियम, वो वाली वीडियो आप देखिए। तो मैं फिर भी यहां पे वापस रिपीट करूंगा कि बल क्या है। अब ध्यान से सुनो। बल, जैसे मैं किसी धक्का दे रहा हूं इस वस्तु पे, तो मैं क्या लगा रहा हूं इस पर? बल। क्या लगा रहा हूं? बल। बल क्या है? किसी वस्तु के धक्का देना या खींचना बल कहलाता है। वापस सुनिए, किसी वस्तु के धक्का देना या खींचना बल कहलाता है। बल एक सदिश राशि है, बल एक सदिश राशि है जिसका एस आई मात्रक न्यूटन होता है। बल का एस आई मात्रक क्या होता है? न्यूटन होता है, राइट। एक दूसरा शब्द है विस्थापन, डिस्प्लेसमेंट, विस्थापन। चलो इसको भी सुन लीजिए।
दूसरा शब्द आया है हमारे पास में विस्थापन, डिस्प्लेसमेंट। अच्छे से समझिए, अलग से वीडियो बता दूंगा बल विस्थापन की, लेकिन यहां पर सुन लीजिए विस्थापन क्या है। देखो विद्यार्थियों, जैसे कोई व्यक्ति ए पॉइंट से चलता है और ए पॉइंट से चलने के बाद वो इस बी पॉइंट पर पहुंच गया। अब सुनो, तो ये जो पथ की लंबाई है, ये जो पथ की लंबाई है, इस पथ की लंबाई को तो कहा जाता है दूरी। इस पथ की लंबाई को तो क्या कहते हैं? दूरी। ध्यान से समझो, कोई व्यक्ति है, ए पॉइंट से चला, ऐसे घूमता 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 बी तक चला गया। तो इसके साथ साथ मैं एक धागा डालता चलूंगा, इसके पीछे पीछे एक धागा डाल दिया, बिल्कुल इसके पीछे पीछे धागा डाल दिया और इस धागे को माप लिया। तो ये जो पथ की लंबाई है इसको तो हम क्या बोलते हैं? दूरी। मात्रा क्या होता है दूरी का? मीटर। अब दूसरी चीज, विस्थापन किसको बोलते हैं? प्रिय विद्यार्थियों, प्रारंभिक और अंतिम बिंदु के बीच की न्यूनतम दूरी। ध्यान से सुनो, प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु के बीच की सीधी दूरी, दूरी नहीं सीधी दूरी को विस्थापन कहते हैं। जैसे आप ऐसे चल रहे हो, ऐसे चल रहे हो, ये तो दूरी है। और अब आप कोई ऐसा सेंटर मिलाओ कि इनके बीच की सीधी दूरी को मापना है, बिल्कुल सीधी सट, ये सीधी दूरी, ये विस्थापन है। माना कि दूरी तो दस मीटर होगी, मान रहा हूं कि ये दूरी ऐसे चली यूं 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 यूं, ये दस मीटर है, और हो सकता है विस्थापन कितना हो, सात ही मीटर हो, बिल्कुल हो सकता है। सीधी दूरी को विस्थापन बोलूंगा। तो बात समझिए, जैसे कोई विद्यार्थी जो जयपुर रहता है वो टोंक फाटक से निकला जगतपुरा के लिए, टोंक फाटक से जगतपुरा के लिए निकला। वो आदमी बेचारा सीधा रास्ता नहीं जानता और उसको बस जिधर जिधर से घुमा के लेके गई और लास्ट में पता लगा आधी घंटे में जगतपुरा जाके छोड़ा। तो वो घूम घाम के आया, घूम घाम के आया, पथ की लंबाई ये तो उसकी दूरी हो गई। और एक आदमी, जैसे ऑटो वाले देखे होंगे आपने, बहुत सी बार ऑटो वाले कहेंगे कि भाई यहां से वहां तक की दूरी कम से कम पंद्रह किलोमीटर है, बहुत टाइम लगेगा। लेकिन आपने देखा होगा वो ऑटो वालों के पास ऐसा सीधा रास्ता होता है कि वो दस मिनट में आपको रास्ते पे पहुंचा देंगे। तो वो सीधी दूरी, वो आपका क्या कहलाता है? विस्थापन।
दो शब्द पकड़िए, ये जो कैडी बुकली जो पथ है ना, ये तो उसकी दूरी है, और एक सीधा जो रास्ता है वो इसका क्या कहलाता है? विस्थापन। विस्थापन भी प्यारे विद्यार्थियों एक सदिश राशि है, विस्थापन भी सदिश राशि है, मात्रक इसका भी मीटर ही होता है। ठीक है, अब वापस से हम हमारी परिभाषा पे ही आ रहे हैं। चलिए सर परिभाषा पे आ जाओ। दोनों शब्द मैंने बता दिया, और यदि आप धीरे धीरे पूरी वीडियो देखोगे तो आपको हर चीज बेहतर से समझ में आ जाएगी। चलिए, दो शब्द है प्यारे विद्यार्थियों, एक है हमारे पास में बल और दूसरा शब्द है हमारे पास विस्थापन। तो बल और विस्थापन के अदिश गुणनफल को, ये नई आफत आ गई, अदिश गुणनफल, ये क्या चीज है? अदिश इधर है गुणनफल, ये अदिश गुणनफल प्यारे विद्यार्थियों कक्षा ग्यारहवीं की फिजिक्स में चीजें मिलती है। जैसे दो राशि है ए और बी, ये दो राशि है। प्यारे विद्यार्थियों अदिश गुणनफल के बीच में हम एक पॉइंट लगाते हैं। अदिश गुणनफल जब शब्द आता है तो दो राशियों के बीच में क्या लगता है? पॉइंट लगता है। और जब हम इनको खोलते हैं तो पता है कैसे आएंगे? ए बी कॉस थीटा ऐसे लिखते हैं। अदिश गुणनफल को लिखने का तरीका यह है, और जब इसको आप खोलोगे तो इसको इस तरीके से आप खोल के सामने लिख दोगे। मतलब अदिश गुणनफलों को जब हम खोल के लिखते हैं तो फाइनली उनके बीच में कॉस थीटा आता है प्यारे विद्यार्थियों। ठीक है, अब सुनो, समझा दूंगा, वापस आओ। बल है, विस्थापन है। बल और विस्थापन के अदिश गुणनफल को क्या कहा जाता है? कार्य। लिख रहा हूं पहले तो ये रहा कार्य W बराबर बल और विस्थापन। प्यारे विद्यार्थियों ध्यान से सुनना, बल सदिश राशि है इसलिए इसके ऊपर एक तीर का निशान लिख रहा हूं। जिन राशियों की मुंडी पर यह तीर का निशान लगा रहता है ना, ये सदिश राशि होती है। ध्यान से सुनो, जिन राशियों की मुंडी पर यह तीर का निशान होता है ना, ये सदिश राशि होती है। तो बल भी सदिश राशि है और विस्थापन भी सदिश राशि है, इसलिए दोनों की मुंडी पे तीर का निशान लगा रहा हूं। और बीच में ये बिंदी लगी हुई है, इसका मतलब है कि इनका कैसा गुणनफल हो रहा है? अदिश गुणनफल हो रहा है। तो वापस सुनो, बल है विस्थापन का अदिश गुणनफल ही क्या कहलाता है? कार्य कहलाता है। लेकिन अब इसको मैं जैसे खोलूंगा ना तो देखो W बराबर एफ एस कॉस थीटा जाएगा, W बराबर आएगा एफ एस कॉस थीटा। प्यारे विद्यार्थियों W क्या है यहां पे? कार्य है, F क्या है यहां पे सर? बल है। S क्या है यहां पे? विस्थापन है, डिस्प्लेसमेंट है। और थीटा क्या है? थीटा होता है बल व विस्थापन, बल व विस्थापन के बीच का कोण है, बल और विस्थापन के बीच का कोण है। तो देखिए बहुत सारे प्रश्न तो बहुत सारे प्रश्न तो आपके इस फॉर्मूले से हो जाता है। यहां लिख देता हूं कार्य क्या है, तो कार्य बराबर बल इंटू विस्थापन से हो जाएगा। बहुत ज्यादातर फॉर्मूले, ज्यादातर क्वेश्चन तो आपके इसी फॉर्मूले से हो जाता है। बल क्या होता है? कार्य होता है बल इंटू विस्थापन, इसी से हो जाएंगे सॉल्व। हां, जब आपको बल और विस्थापन के बीच में थीटा का मान दे देगा तब आपको ये सही फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, W बराबर एफ एस कॉस थीटा। समझिए चीज को। यदि प्रश्न में आपको केवल बल और विस्थापन दे रखा है तो प्यारे विद्यार्थियों समझिए, अगर प्रश्न में आपको केवल बल दे रखा है और केवल विस्थापन दे रखा है, कोण नहीं दे रखा, कोण नहीं दे रखा, तो आपको क्या करना है, बल और विस्थापन को गुणा करना है, सामने आपका कार्य निकल के आ जाएगा। साधारण सा प्रश्न। अगर प्रश्न बिल्कुल सिंपल हुआ, सिंपल का मतलब है कि प्रश्न में आपको बल दे रखा है और विस्थापन दे रखा है, कोण नहीं दे रखा, तो बल और विस्थापन को गुणा कर देना, कार्य निकल के आ जाएगा। राइट बात। दूसरी चीज, यदि प्रिय विद्यार्थियों बल और विस्थापन के बीच में कोई कोण दे रखा हो, प्रश्न कराऊंगा तरह तरह के, ध्यान रखना, यदि बल और विस्थापन के बीच में कोण दे रखा हो तो आप इस फॉर्मूले का उपयोग करना, W बराबर एफ एस कॉस थीटा। बात समझ में आई? ठीक है, अब वापस आता हूं। देखो, अगर हम इसके मात्रक की बात करें, नोट करते चलो भाई चीजों को, नोट करते चलो चीजों को अच्छे से। चलिए देखो, बल है, विस्थापन है के अदिश गुणनफल को कार्य कहा जाता है। कार्य को हम इसे W से प्रदर्शित करते हैं।
करते हैं। ठीक है सर। प्रिय विद्यार्थियों, कार्य जो है, कार्य एक अदिश राशि है, सॉरी हाँ राइट, कार्य एक अदिश राशि है, स्केलर क्वांटिटी एक अदिश राशि है। क्यों? क्योंकि कार्य की कोई पर्टिकुलर दिशा नहीं होती है प्यारे विद्यार्थियों, कार्य की कोई पर्टिकुलर डायरेक्शन नहीं होती है, इसलिए कार्य कैसी राशि है? अदिश राशि है। ठीक है, अगला लो, कार्य का कार्य का एस आई मात्रक, अंतरराष्ट्रीय मात्रक, कार्य का एस आई मात्रक जूल होता है। कार्य को किस में मापा जाता है? जूल में मापा जाता है। राइट बात हो गई। प्यारे विद्यार्थियों, सी जी एस पद्धति में भैया तीन पद्धति चलती है, इनके बारे में भी बताऊंगा। एक तो सबसे वर्तमान जो पद्धति यूज करते हैं वो तो एस आई पद्धति है, अंतरराष्ट्रीय पद्धति है। इसके बाद में इससे पहले चलती थी एम के एस पद्धति, बताऊंगा इनके बारे में। एम के एस का ही नया रूप है एस आई। मतलब ये कह सकते हैं कि अगर कोई आपसे पूछे कि एम के एस पद्धति में मात्रक, तो प्यारे विद्यार्थियों जो मात्रक एस आई पद्धति में बोले जाते हैं वो ही मात्रक एम के एस पद्धति में होते हैं। मतलब एम के एस का नया नाम रख दिया एस आई पद्धति। इसके बाद इससे थोड़ी पुरानी पद्धति है जिसका नाम है सी जी एस पद्धति, और इससे भी पुरानी जो पद्धति है वो उसका नाम है एफ पी एस पद्धति। इसको भी मैं अलग अलग पढ़ाऊंगा। एक्चुअली शुरू में चलता था फुट, दूरी को किस में मापते थे? फुट में। फिर आगे कहानी चेंज हुई, फुट को आगे चेंज किया सेंटीमीटर में, फिर चेंज किया मीटर में, और आज भी एस आई में भी दूरी को किस में मापते हैं? मीटर में। देखो ये दूरी के मापने के मात्रक आए थे शुरू में। शुरू शुरू में दूरी को फुट में मापा गया, फिर अगली पद्धति आई सेंटीमीटर में मापी गई दूरियां, फिर दूरी का एम के एस में मात्रक आया मीटर, और एस आई में भी क्या बोला जाता है? मीटर। अब आता है आपका द्रव्यमान।
प्यारे विद्यार्थियों, द्रव्यमान को एफ पी एस पद्धति में तो पाउंड है, द्रव्यमान को सबसे पहले मात्रक क्या दिया? पाउंड, फिर मात्रक दिया ग्राम, फिर मात्रक दिया किलोग्राम, और आज भी किसमें मापते हैं द्रव्यमान को? किलोग्राम में। तो देखिए, द्रव्यमान को मापने में सबसे पुराना मात्रक था पाउंड, फिर आया ग्राम, फिर आ गया किलोग्राम, और एस आई में भी क्या है इसका किलोग्राम। प्यारे विद्यार्थियों, समय का मात्रक, समय का मात्रक इस पद्धति में भी सेकंड है, इस पद्धति में भी सेकंड है, इस पद्धति में भी सेकंड है, और आज भी समय का सेकंड ही मात्रक आता है। तो समझिए, और आ जाएगा धीरे धीरे, टेंशन नहीं करना है। अभी यहां पे मैं क्लियर कर रहा हूं, कार्य का एस आई पद्धति में मात्रक क्या रहता है? जूल, जबकि सी जी एस पद्धति में कार्य का मात्रक अर्ग होता था। विद्यार्थियों, सी जी एस पद्धति में कार्य को किसमें मापा जाता था? अर्ग में मापा जाता है। बस इतना सा पूछेगा कि सी जी एस पद्धति में कार्य का मात्रक क्या होता है? अर्ग होता है। प्यारे विद्यार्थियों, क्लियर हो गई यहां से बातें। एक एक पॉइंट शो कर रहा हूं, कोई भी लाइन गलत नहीं होनी चाहिए। अब चलते हैं, देखिए वापस से आते हैं एक बार शानदार तरीके से, अच्छे से सुनो। शुरू शुरू में हमको सर ने बताया कि कार्य क्या है, बल इंटू विस्थापन को बोलते हैं कार्य, बल इंटू विस्थापन। अब सुनो, कार्य का एक मात्रक और सुनो, बल का मात्रक क्या होता है? न्यूटन, राइट सर, बल का मात्रक होता है न्यूटन, और विस्थापन का मात्रक होता है मीटर। सुन मेरा भाई अच्छे से, कार्य का मात्रक हम क्या बोल रहे हैं? जूल, ठीक है सर। लेकिन प्यारे विद्यार्थियों, यदि ऑप्शन में जूल नहीं हो तो आपको ऑप्शन में मिलेगा न्यूटन इंटू मीटर। फिर सुन लीजिए, अगर ऑप्शन में कार्य का मात्रक जूल नहीं दे रखा तो ये सूत्र के हिसाब से देखो, बल का मात्रक क्या होता है? न्यूटन, और विस्थापन का मात्रक क्या होता है? मीटर। तो फाइनली हम ये कह सकते हैं कि कार्य का एक मात्रक ये बोल सकते हैं न्यूटन इंटू मीटर, और न्यूटन इंटू मीटर को ही हम जूल बोलते हैं। न्यूटन इंटू मीटर को ही हम क्या बोलते हैं? जूल बोलते हैं। एक बार फिर कहना चाह रहा हूं, यदि ऑप्शन में कार्य का मात्रक जूल नहीं मिले, अब गड़बड़ी क्या हो रही है, विद्यार्थी क्या है, गुरुजी कार्य का मात्रक तो जूल होता है, लेकिन ऑप्शन में जूल दे ही नहीं रहा। अगर ऑप्शन में जूल नहीं दे रखा मेरा भाई, तो ऑप्शन में मिलेगा न्यूटन इंटू मीटर।
ऑप्शन में मिलेगा न्यूटन इंटू मीटर, राइट हो गई बात। और न्यूटन इंटू मीटर को ही हम क्या बोलते हैं? जूल बोलते हैं विद्यार्थियों, राइट। आगे सुनो, ये तो हो गया न्यूटन इंटू मीटर बोले तो जूल, तो ये तो इसका अंतरराष्ट्रीय मात्रक हो गया एस आई मात्रक, ठीक है सर। अब प्यारे विद्यार्थियों, एक छोटा सा दुख जरूर होगा, लेकिन चीज को समझने की कोशिश करो। सी जी एस पद्धति में मात्रक अर्ग कैसे आया, समझो। देखो देखो ये तो एम के एस में हो गया, ये तो एम के एस हो गया या एस आई हो गया, एस आई पद्धति में मात्रक हुआ ये वाला न्यूटन इंटू मीटर। तो अब समझना, सी जी एस में बदल रहा हूं इसको, तो देखो बल जो है न्यूटन, बल का एस आई मात्रक तो होता है न्यूटन, बल का एस आई मात्रक तो न्यूटन होता है, लेकिन सी जी एस में बदल रहा हूं इसको, सी जी एस में इसको बोलते हैं डाइन, डाइन बोलते हैं। बल का, फिर सुनो, बल का एस आई मात्रक क्या है? न्यूटन। बल का सी जी एस में मात्रक क्या है? डाइन, ठीक है सर। अब आता है आपका विस्थापन का एस आई मात्रक क्या है? मीटर, और सी जी एस में इसको सेंटीमीटर में मापेंगे। किस में मापेंगे? सेंटीमीटर में। तो प्यारे विद्यार्थियों, अगर आपसे पूछे कि कार्य का सी जी एस पद्धति में मात्रक क्या होता है सी जी एस में, तो सी जी एस में होता है मेरा भाई dyne into centimetre, dyne into centimetre. और डाइन इंटू सेंटीमीटर को ही हम अर्ग बोल रहे हैं, समझो। अरे मेरा भाई, newton into metre, newton into metre को तो हमने बोला था जूल, ये तो ऐसा ही मात्रक है। न्यूटन इंटू मीटर को तो हमने क्या बोला? जूल। अब हम इसको सी जी एस में बदलना चाहते हैं, तो इसको बदलो, यहां यहां पे क्या है? न्यूटन है, तो न्यूटन नहीं, बल का एस आई मात्रक तो न्यूटन है, लेकिन बल का सी जी एस में क्या होता है? डाइन। यहां पे मीटर है, लेकिन सी जी एस में क्या बोलते हैं इसको? सेंटीमीटर। तो अब ये ये भी सी जी एस में ले लिया, ये भी सी जी एस में ले लिया, तो भाई साहब अब कार्य का मात्रक हो गया dyne into centimetre, dyne into centimetre, ये इसको ही हम क्या बोलते हैं? अर्घ बोलते हैं। और प्यारे विद्यार्थियों यहां लिख देता हूं, एक जूल के अंदर एक जूल बराबर दस की पावर सात अर्ग होता है। ये क्वेश्चन आया हुआ है एग्जाम में। एक जूल के अंदर दस की पावर सात अर्ग होते हैं।
एक जूल बराबर दस की पावर सात अर्ग होता है। ये यहीं से आता है। एक डाइन का मतलब होता है, एक डाइन का मतलब, एक न्यूटन का मतलब, सॉरी, एक न्यूटन बराबर दस की पावर पांच डाइन और एक सेंटीमीटर बराबर दस की पावर दो, एक मीटर बराबर दस की पावर दो सेंटीमीटर। तो ये फाइनली बन जाएगा दस की पावर सात अर्ग। थोड़ी सी यहां पे आपको दिक्कत हो रही है, आपने क्या है डायरेक्ट पढ़ रखी है चीजें। क्या गुरुजी कार्य का ऐसा ही मात्रक जूल होता है, सी जी एस पद्धति में अर्ग होता है। हाँ वही चीज मैं बोल रहा हूं, लेकिन इसको थोड़ा सा अच्छे से समझ लीजिए। अरे जो जूल आप बोल रहे हो ना, ये जूल किसको बोलते हो? न्यूटन इंटू मीटर को तो हम बोलते हैं जूल। और प्यारे विद्यार्थियों सी जी एस में अगर बात करें तो समझने की कोशिश करो, सी जी एस में जो हम बोल रहे हैं ना अर्ग, ये अर्ग इसको बोलते हैं डाइन इंटू सेंटीमीटर को। डाइन इंटू सेंटीमीटर को क्या बोलते हैं? अर्ग। तो कार्य का एस आई मात्रक जूल है, राइट। सी जी एस पद्धति में मात्रक क्या है? अर्ग। लेकिन फिर कह रहा हूं चीज को समझ लो, यदि ऑप्शन में जूल नहीं मिला तो मिलेगा न्यूटन इंटू मीटर, अगर ऑप्शन में अर्ग नहीं मिला तो मिलेगा डाइन इंटू सेंटीमीटर। तो एस आई के सामने एस आई और सी जी एस के सामने सी जी एस। तो प्यारे विद्यार्थियों न्यूटन एस आई मात्रक है, मीटर एस आई मात्रक है, तो ये भी एस आई मात्रक हो गया। अब आओ डाइन में चेंज करो। डाइन बल का सी जी एस पद्धति में डाइन है, विस्थापन का सी जी एस पद्धति में सेंटीमीटर है, तो ये भी सी जी एस पद्धति में मान आ गया क्या? अर्ग। क्या बात समझ में आई क्या? थोड़ी सी दिक्कत आपको क्या आती है कि आप देते हो रट्टा, चीज को समझो। पहले एस आई पद्धति पे चलो। सर बल का एस आई मात्रक न्यूटन होता है, विस्थापन का एस आई मात्रक मीटर होता है, तो न्यूटन इंटू मीटर बोले तो जूल। ठीक है सर, ये तो एस आई लाइन हो गई, अंतरराष्ट्रीय पद्धति की लाइन हो गई। अब सी जी एस की लाइन बना रहा हूं मैं, सी जी एस में कैसे बदलोगे? ये तो एस आई मात्रक की लाइन हो गई, अब सी जी एस में बदलो सबको, अब समझ में आ जाएगी। तो या तो था न्यूटन, अब प्यारे विद्यार्थियों सी जी एस में इसको बोलते हैं डाइन, यहां है मीटर, सी जी एस में इसको बोलते हैं सेंटीमीटर। तो अब चलो डाइन इंटू सेंटीमीटर बोले तो इसको हम क्या बोलते थे? अर्ग। तो ये थोड़ी सी पकड़ रखना और नजर रखना। चलिए अब मैं आपको कुछ छोटे छोटे से प्रश्न करा रहा हूं कार्य के ऊपर से, कुछ छोटे छोटे से प्रश्न हम करते हैं।
चलो अब समझना चीजों को, छोटे छोटे से न्यूमेरिकल हम करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, एक जूल को परिभाषित करो। एक जूल को परिभाषित कीजिए। काफी बार ग्रुप डी में क्वेश्चन आया है। एक जूल को परिभाषित कीजिए। अगर कोई आपसे कह रहा है कि मैंने एक जूल कार्य किया है, तो एक जूल कार्य आपने किया है, इसका मतलब समझाओ। विज्ञान ये कह रही है कि आपने एक जूल कार्य किया है, हमको इसका मतलब समझाओ, क्या है एक जूल, तो समझना। प्यारे विद्यार्थियों, ये कोई वस्तु है, समझ लेना, ये कोई वस्तु है, इस पर मैं इस पर मैं बल लगा रहा हूं, एक न्यूटन बल लगा रहा हूं। इस वस्तु पर मैं एक न्यूटन बल लगा रहा हूं। तो प्रिय विद्यार्थियों, ये वस्तु यहां से खिसक के और यहां आ गई, ये वस्तु यहां आ गई, तो ये इसका विस्थापन है एक मीटर, विस्थापित हो गई है। विस्थापन कितना हुआ है? एक मीटर विस्थापन हो गया। प्रिय विद्यार्थियों, चीजों को समझे, रट्टा नहीं। मैं आपसे ये कह रहा हूं, एक वस्तु है, कोई पिंड है, इसका वजन से आपको कोई काम नहीं है यहां पे, भले ये दस किलोग्राम का होगा कोई दिक्कत नहीं है, इसका भी द्रव्यमान दस किलोग्राम है, द्रव्यमान से आपको यहां कोई मतलब नहीं है। हम कार्य की बात कर रहे हैं, वापस सुनो। एक पिंड है प्यारे विद्यार्थियों, जिस पर मैं एक न्यूटन बल लगाता हूं। जैसे ही मैंने इस पर एक न्यूटन बल लगाया, ये वस्तु एक मीटर विस्थापित हो गई, वस्तु एक मीटर खिसक गई, एक मीटर विस्थापित हो गई। तो व्यक्ति द्वारा इस वस्तु पर किया गया कार्य कितना होगा, कैलकुलेशन कर रहा हूं। हमन को पता है मेरा भाई, कार्य बराबर होता है बल इंटू विस्थापन। सर ने बताया, अभी कोण की बात नहीं चल रही है, बिना कोण के क्वेश्चन है। सर ने बताया है कि बल इंटू विस्थापन कर दो, कार्य ज्ञात हो जाएगा। चलो भाई, बल कितना दे रखा है? एक न्यूटन, ठीक है, एक न्यूटन बल हो गया। विस्थापन कितना दे रखा है? एक मीटर। सर एक मीटर विस्थापन हो गया, राइट सर। बल दे रखा है एक न्यूटन, विस्थापन हुआ है एक मीटर, किया गया कार्य एक इंटू एक तो एक जूल, तो किया गया कार्य कितना होगा? एक जूल। मतलब समझो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जब किसी वस्तु पर मैं एक न्यूटन बल लगाकर उसको एक मीटर विस्थापित कर दूं, वापस सुनो, किसी वस्तु पर एक न्यूटन बल लगाकर उसको मैं एक मीटर विस्थापित कर दूं तो मेरे द्वारा उस वस्तु पर किया गया कार्य एक जूल होगा। जैसे कोई बॉक्स रखा है, कोई जैसे अपने गांव में जो आ, बक्कस होते हैं, बक्सा जो कपड़े रखने के, जैसे मान लो कोई छोटा बक्सा था, उस पर मैंने एक न्यूटन बल लगाया और वो बक्सा एक मीटर विस्थापित हो गया, तो मेरे द्वारा उस बक्से पर किया गया कार्य है। तो देखो, बल का मान एक न्यूटन, विस्थापन का मान एक मीटर, किया गया कार्य एक जूल, तो इसको बोलते हैं एक जूल कार्य। परिभाषा पूछी थी ग्रुप डी में, किसी वस्तु पर एक न्यूटन बल लगाकर उसे बल की दिशा में, जिधर बल लगा रहे हो उधर ही बल की दिशा में एक मीटर विस्थापित कर दिया जाए तो किया गया कार्य एक जूल होगा। ये लाइन क्लियर हो गई होगी, ध्यान से सुनना। किसी वस्तु पर आप एक न्यूटन बल लगा रहे हो, बल की दिशा में विस्थापन हो रहा है एक मीटर, किया गया कार्य एक इंटू एक फाइनली एक जूल, या फिर हम इसको क्या बोल सकते हैं, एक जूल बराबर दस की पावर सात अर्ग भी बोल सकते हैं। बार बार बोल रहा हूं, एक जूल बराबर क्या बोल सकते हो, दस की पावर सात अर्ग भी बोल सकते हो, राइट। ये था एक जूल। चलो एक छोटा सा क्वेश्चंस और आपके लिए, चलो करते चलो करते चलो, बिल्कुल बहुत साधारण साधारण, चाहे भले ही आधी घंटे क्लास ज्यादा हो जाए लेकिन क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। एक क्वेश्चन है बिल्कुल बहुत ही बेसिक सा, इससे सस्ता कुछ नहीं हो सकता। चलिए क्वेश्चन है, किसी वस्तु को सौ मीटर धकेलने के लिए, क्वेश्चन लिखो, किसी वस्तु को आप करना इसको, किसी वस्तु को सौ मीटर धकेलने के लिए उस पर धकेलने के लिए उस पर ढाई सौ न्यूटन ढाई सौ न्यूटन बल की आवश्यकता है। ढाई सौ न्यूटन बल की आवश्यकता है। ढाई सौ न्यूटन बल की क्या है? आवश्यकता है। विस्थापन बल की दिशा में है। प्यारे विद्यार्थियों, इस शब्द को अच्छे से पकड़िए। विस्थापन जो हो रहा है वो बल की दिशा में है। विस्थापन बल की दिशा में है। कार्य की गणना कीजिए। छोटा सा प्रश्न है, कार्य की गणना कीजिए। प्यारे विद्यार्थियों, किसी वस्तु को सौ मीटर धकेलने के लिए, कोई वस्तु है सौ मीटर धकेलना है, किसी वस्तु को सौ मीटर धकेलने के लिए उस पर ढाई सौ न्यूटन बल की आवश्यकता है। मतलब उसको सौ मीटर धकेलने के लिए कितना बल लगाना पड़ेगा? ढाई सौ न्यूटन बल लगाना पड़ेगा। प्रिय विद्यार्थियों, जो वस्तु का जो विस्थापन हो रहा है वो बल की दिशा में है, मतलब जिधर आप बल लगा रहे हो विस्थापन भी उसी दिशा में है। सुनो, तो कार्य की गणना करनी है। कार्य बराबर सर ने बताया, अभी कोण नहीं है, अभी कोण वाले प्रश्न नहीं आए हैं, कोण वाले प्रश्न भी कराऊंगा, तो अभी साधारण प्रश्न चल रहे हैं। कार्य की गणना करो तो बल दे रखा है ढाई सौ न्यूटन और विस्थापन दे रखा है सौ मीटर। प्यारे विद्यार्थियों, किया गया कार्य ज्ञात करो, तो कर लो ज्ञात। ढाई सौ इंटू सौ, इतना जूल कार्य करना पड़ेगा, पच्चीस हजार जूल कार्य करना पड़ेगा प्यारे विद्यार्थियों। या फिर इसको ऐसे भी तो लिख सकते हो, कभी कभी किताब में ऐसे लिख देते हैं पच्चीस इंटू दस की पावर तीन जूल, वही बात है भाई। अरे यार ये तीन जीरो हटा दी, दस की पावर तीन लिख दिया, राइट बात। तो ये है कार्य की गणना। अभी कोण वाला प्रश्न मैंने नहीं कराया है, अभी केवल बल और विस्थापन को गुणा करके ही हम कार्य की गणना कर रहे हैं। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर। अब जो टॉपिक आने वाला है बिल्कुल बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, चलो ध्यान से सुनो।
कार्य के प्रकार सबसे इंपॉर्टेंट है और हमेशा यहां से प्रश्न पूछा जाता है, कार्य के प्रकार, टाइप ऑफ वर्क। या तो हेडिंग ऐसे लगा लो, कार्य कितने प्रकार का होता है, ठीक है, या तो ऐसे लगाओ हेडिंग कार्य के प्रकार, या इसी हेडिंग को हम ऐसे लिख सकते हैं, किसी कोण पर किसी कोण पर किया गया कार्य, किया गया कार्य, ऐसे लिख सकते हो इसको। अब पूरा गेम एंगल का है, किया गया कार्य। या फिर इस अब जो मैं कार्य बता रहा हूं वो है पॉइंट नंबर, इसी को हम ऐसे लिख सकते हैं, नियत बल पर। प्यारे विद्यार्थी, इसका मतलब भी समझाऊंगा। नियत बल पर कार्य की गणना, इसका मतलब तीनों का एक ही टॉपिक चलेगा। नियत बल का मतलब है कि जिस वस्तु पे आप बल लगा रहे हो ना, जैसे आप किसी वस्तु पे दस न्यूटन बल लगा रहे हो तो वो दस न्यूटन बल रहना चाहिए। ऐसे नहीं कि समय के साथ बल नहीं बदलना चाहिए। जैसे मैं किसी वस्तु पे दस न्यूटन बल लगा रहा हूं तो उस पर बल जो है वो दस न्यूटन ही रहना चाहिए। इसको बोलते हैं नियत, मतलब एक जैसा बल रहना चाहिए। ऐसा नहीं अभी तो दस न्यूटन लगाया, एक सेकंड बाद में दो न्यूटन, एक सेकंड बाद में एक न्यूटन, ऐसा नहीं। जो बल आप लगा रहे हो वो कैसा रहना चाहिए, नियत रहना चाहिए। तो या तो आप ऐसे बोल दो कार्य कितने प्रकार के होते हैं, गुरुजी तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है। या फिर हम बात कर रहे हैं किसी कोण पर किया गया कार्य, तो इनको हम तीन तरह से आपको समझा रहे हैं। सबसे पहले बात को अच्छे से सुनना। देखो पहला कार्य, प्यारे विद्यार्थियों तीन प्रकार के कार्य मैं बता रहा हूं। सबसे पहले किया गया कार्य धनात्मक भी हो सकता है। प्यारे विद्यार्थियों कार्य का आंसर प्लस में भी आ सकता है। दूसरा, किया गया कार्य ऋणात्मक भी हो सकता है, कार्य का आंसर माइनस में भी आ सकता है, ध्यान से सुन लो। और तीसरे नंबर पे किया गया कार्य शून्य भी हो सकता है।
बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, बिल्कुल टॉप पे रख लीजिए इस पॉइंट को। कार्य तीन प्रकार का होता है। किया गया कार्य पॉजिटिव भी हो सकता है, किया गया कार्य नेगेटिव भी हो सकता है, और प्यारे विद्यार्थियों किया गया कार्य शून्य भी हो सकता है। अब यह हो कैसे सकता है, अच्छे से समझना। जैसे पहला पॉइंट, धनात्मक कार्य को समझाओ। प्रिय विद्यार्थियों, कोई वस्तु है, किसी वस्तु पर लगाया गया बल और विस्थापन दोनों एक दिशा में हो। ध्यान से समझिए, हिंदी में लिख देता हूं पहले। धनात्मक कार्य का क्या मतलब है? किसी वस्तु पर किसी वस्तु पर लगाया गया बल व विस्थापन दोनों एक दूसरे के दोनों एक दूसरे के <clears throat> समांतर हो तो किया गया कार्य धनात्मक होगा। किया गया कार्य धनात्मक होगा। समझो, एक एक पॉइंट को बड़े अच्छे से समझ लेना। कोई वस्तु है, ये कोई वस्तु है। प्यारे विद्यार्थियों, किसी वस्तु पे लगाया गया बल और विस्थापन दोनों एक डायरेक्शन में हो। अपनी भाषा में समझिए, जिधर बल लगा रहा हूं उधर ही विस्थापन हो रहा है, वस्तु इधर ही खिसक रही है। जिधर बल, वस्तु में विस्थापन भी उधर ही हो रहा है। यदि बल और विस्थापन दोनों एक दिशा में हो, या फिर अपने यहां एक शब्द आया है, किसी वस्तु पर लगाया गया बल और विस्थापन एक दूसरे के समांतर हो। समांतर का मतलब है तो बीच का जो कोण होता है ना, समांतर जब भी शब्द आए तो कोण का मान जीरो डिग्री होता है मेरा भाई।
ध्यान से सुनो, जब भी समांतर शब्द आए इसका मतलब उनके बीच का कोण है जीरो डिग्री। जैसे दो वस्तु एक दूसरे के समांतर चल रही है, अगर आपको ध्यान हो ना तो मैंने जब आपको दर्पण का टॉपिक पढ़ाया था तो दो समतल दर्पण एक दूसरे के समांतर जोड़े गए थे, याद है क्या कुछ? दो समतल दर्पण एक दूसरे के समांतर जोड़े गए हैं, उनके मध्य कोई वस्तु रखी थी, प्रतिबिंबों की संख्या ज्ञात करवाई थी। तो जब भी समांतर तीन सौ साठ बटे थीटा माइनस एक, जब भी कोई वस्तु समांतर रखी है या कोई वस्तु समांतर चल रही है तो उनके बीच का कोण जीरो डिग्री रहेगा। तो पॉइंट वापस सुन लीजिए प्यारे विद्यार्थियों, धनात्मक कार्य की हम बात कर रहे हैं। किसी वस्तु पर लगाया गया बल और विस्थापन दोनों एक दिशा में है तो ऐसी स्थिति में कार्य कैसा रहेगा? पॉजिटिव। करो सब इसको सॉल्व करके बताओ, सॉल्व करके बता रहा हूं, ध्यान से देखो इधर। जैसे हमको पता है कार्य बराबर होता है एफ एस कॉस थीटा। अब कोण की बात आ गई मेरे भाई, थीटा का मान जीरो डिग्री है ना, बल और विस्थापन एक दूसरे के समांतर है, थीटा की बात आ गई, कोण की बात आ गई, तो फॉर्मूला ये यूज करेंगे एफ एस कॉस थीटा। अब देखो कार्य बराबर, थोड़ी देर के लिए एक लाइन बोल रहा हूं, इन सभी उदाहरणों में मैं सुनो, इस पूरे प्रश्न में मैं जो बल है वो दस न्यूटन मानूंगा और विस्थापन दस मीटर मानूंगा। सुनो मेरी बात को मेरे भाइयों, जितने भी उदाहरण मैं अब ले रहा हूं उनमें बल दस न्यूटन लूंगा, आप चेंज कर लेना यार, दो न्यूटन ले लेना, पांच न्यूटन ले लेना, एक न्यूटन ले लेना, सौ न्यूटन ले लेना, लेकिन अभी मैं आपको जो समझा रहा हूं तो मैं समझा रहा हूं उन्हीं सब उदाहरणों में बल दस न्यूटन लूंगा और विस्थापन दस मीटर ले रहा हूं, फिर समझा रहा हूं प्रश्नों को, ठीक है ठीक है सर। देखो कार्य की गणना करनी है, बल कितना ले रहा हूं दस मीटर, सॉरी बल है दस न्यूटन और विस्थापन है दस मीटर, ठीक है सर। कॉस थीटा का मान है zero degree, zero degree, theta का मान कितना है जीरो डिग्री। अरे भाई बल और विस्थापन एक दूसरे के समांतर होते हैं तो भाई रे भाई थीटा का मान जीरो डिग्री है, समांतर है, बल और विस्थापन एक ही दिशा में है तो थीटा का मान जीरो डिग्री आएगा, ठीक है। सॉल्व करो प्रश्न को, किया गया कार्य दस इंटू दस सौ, मेरा भाई कॉस वाली लाइन, जो विद्यार्थी मैथ पढ़ रहे हैं, आपको एक तो साइन थीटा वाली लाइन याद होगी और एक कॉस थीटा वाली लाइन, साइन कॉस। फिजिक्स में भी ये दो लाइनें आपको काम में आती है जगह जगह। एक तो साइन जीरो डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, नब्बे डिग्री, ऐसे कॉस थीटा के भी मान याद होने चाहिए। तो कॉस जीरो का मान होता है एक, तो मेरे भाई बोलो किया गया कार्य कितना होगा, सौ जूल। अब बोलो प्लस में आ रहा है या माइनस में? सर ये तो प्लस में आ रहा है। तो जब बल और विस्थापन एक दिशा में होगा तो किया गया कार्य धनात्मक ही आएगा। सौ जूल आया। दूसरा उदाहरण बताऊंगा, जैसे माइनस वाले में माइनस सौ जूल आएगा, देख लेना। अभी किया गया कार्य कैसा है, धनात्मक, इसलिए कार्य कितना आया है, सौ जूल। वापस सुनो, धनात्मक कार्य का एक साधारण सी बात है प्यारे विद्यार्थियों, जिस वस्तु पर आप बल लगा रहे हो, जिधर बल लगा रहे हो विस्थापन उसी दिशा में हो रहा है। जैसे कोई गाड़ी खड़ी थी तो मैंने उस पर बिल्कुल प्लेन पे उस तो मैंने उस पर लगा दिया बल, तो वो इधर ही विस्थापित हो गई, इधर ही खिसक रही है। यदि बल और विस्थापन दोनों एक दिशा में है तो किया गया कार्य धनात्मक होगा। क्यों होगा? क्योंकि उसके बीच का कोण रहता है जीरो डिग्री। तो सॉल्व करके देख लो यार, जब हमने प्रश्न को सॉल्व करेंगे आंसर आएगा सौ जूल। ऐसे आता है इसका कार्य W बराबर एफ एस कॉस थीटा, तो W बराबर एफ एस कॉस थीटा का मान जीरो डिग्री है, तो W बराबर एफ एस और कॉस जीरो का मान होता है एक, तो W बराबर एफ एस आ जाएगा, मतलब वही पॉजिटिव आएगा। कहने का मतलब यह है किया गया कार्य पॉजिटिव में ही आएगा। मैंने तो आपको एक प्रश्न तक करा दिया। सीधी सी बात यह है कि बल और विस्थापन दोनों एक दिशा में है तो किया गया कार्य पॉजिटिव ही आएगा। आप इसको प्रश्न के द्वारा सॉल्व कर सकते हो, राइट बात। चलो अब आता है, हम बात करेंगे ऋणात्मक कार्य कैसा होता है। इसको भी बता दो गुरुजी, ऋणात्मक कार्य कैसा होता है। चलिए भाई, ऋणात्मक कार्य यहां बता देता हूं, ठीक है। यहां तो क्या था, बल और विस्थापन दोनों एक दिशा में है, थीटा का मान कितना रहेगा ऐसी स्थिति में, जीरो रहेगा, तो किया गया कार्य पॉजिटिव आ गया, पॉजिटिव आएगा। ठीक है सर। अब ध्यान से सुनना इस वाले को, ऋणात्मक कार्य कब हो सकता है प्रिय विद्यार्थियों, जब बल और विस्थापन, जब बल और विस्थापन एक दूसरे के एक दूसरे के विपरीत दिशा में हो, एक दूसरे के विपरीत दिशा में हो। कोष्टक में एक शब्द आता है प्रति समांतर, समांतर नहीं प्रति समांतर, एक दिशा में हो तो किया गया कार्य किया गया कार्य ऋणात्मक होगा, किया गया कार्य ऋणात्मक होगा। कैसे समझे इसको सर? ऋणात्मक कार्य? हाँ मेरे भाई, ऋणात्मक कार्य है। कैसे समझो इसको? ऐसे समझो, देखो इसका मतलब यह है कि ऐसे समझो, शुरू में तो किसी वस्तु पर विस्थापन तो हो रहा है इधर, वस्तु इधर जा रही है और आपने बल लगाया इधर, ये कैसे हो सकता है बताऊंगा अभी। लेकिन यहां पे सीधा सीधा ये पता चल रहा है कि बल और विस्थापन एक दूसरे के अपोजिट है, प्रति समांतर है। उदाहरण बताऊंगा, समझो अभी। बल और विस्थापन एक दूसरे के अपोजिट में है तो प्रिय विद्यार्थियों ऐसी स्थिति में बल और विस्थापन के बीच का जो कोण होगा वो एक सौ अस्सी डिग्री रहेगा। बल और विस्थापन के बीच का कोण कितना होगा? एक सौ अस्सी डिग्री। उदाहरण दूंगा लेकिन अभी चीज को समझिए। अभी सीधा सीधा बोला है किसी वस्तु पर लगाया गया बल और विस्थापन एक दूसरे के अपोजिट में हो तो किया गया कार्य नेगेटिव में आएगा। सर सॉल्व करके बताओ, फॉर्मूला हमको पता है, कार्य W बराबर एफ एस कॉस थीटा। इस बार ध्यान से सुनो प्यारे भाइयों, मैंने कहा था मैंने बल F, बल कितना ले रखा है? दस न्यूटन ले रखा है, और विस्थापन कितना ले रखा है? दस मीटर ले रखा है, और कॉस थीटा का मान एक सौ अस्सी डिग्री। कॉस थीटा, तो थीटा का मान यहां पे कितना है? एक सौ अस्सी डिग्री है। अब सुनो प्यारे विद्यार्थियों, कार्य W बराबर दस इंटू दस तो सौ हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मेरे प्यारे भाइयों कॉस एक सौ अस्सी का जो मान आता है वो माइनस एक होता है। कॉस एक सौ अस्सी का मान माइनस एक होता है मेरे भाइयों। तो ऐसी स्थिति में किया गया कार्य होगा सौ जूल, लेकिन माइनस सौ जूल होगा ये। तो बोलो किया गया कार्य कैसा होगा? नेगेटिव। यहां सौ जूल आया था प्लस में, यहां सौ जूल आ रहा है माइनस में। तो प्यारे विद्यार्थियों यदि बल और विस्थापन एक दूसरे के अपोजिट हो, प्रति समांतर इसको बोलूंगा, जब बल और विस्थापन एक दूसरे के विपरीत दिशा में हो तो किया गया कार्य नेगेटिव होगा। उदाहरण है घर्षण बल, उदाहरण है घर्षण बल। कैसे सर समझाओ, एक एक चीज समझिए प्यारे विद्यार्थियों। आप घर्षण बल भी पढ़ोगे। घर्षण बल ऐसे कहते हैं कि हमेशा वस्तु के विपरीत दिशा में लगता है। जैसे कोई भी चीज है, मैंने यहां से ऐसे छोड़ी, कोई भी, जैसे मान लीजिए आप कोई कांच की गोली लेते हो और आप उसको छोड़ते हो, तो प्यारे विद्यार्थियों जब कांच की गोली जमीन से रगड़ती हुई जाती है तो थोड़े से समय के बाद जाके वो कांच की गोली रुक जाएगी, चाहे कितने भी आगे जाके रुके लेकिन वो कांच की गोली रुक जाएगी। किसने रोका उसको? वो कांच की गोली रुक क्यों गई अपने आप? वो रुक गई घर्षण बल की वजह से। तो प्यारे विद्यार्थियों, कोई भी वस्तु इधर चल रही है, विस्थापित हो रही है आगे की तरफ, प्रिय विद्यार्थियों उसके अपोजिट में हमेशा घर्षण बल कार्य करता है। तो जैसे मैं तो कहूं कि ये कोई गाड़ी है और ये गाड़ी इधर खिसक रही है, लेकिन चाहे आपको महसूस हो चाहे नहीं हो, इस गाड़ी पर विपरीत दिशा में कौन सा बल लगेगा? घर्षण बल लगेगा। तो विस्थापन है इधर की तरफ और घर्षण बल है इधर की तरफ, तो बल और विस्थापन एक दूसरे के अपोजिट हो गए हैं प्यारे विद्यार्थियों, तो किया गया कार्य कैसा आएगा? नेगेटिव आएगा। बस दो पॉइंट पकड़ लीजिए। पहला पॉइंट ये था, यदि बल और विस्थापन दोनों एक दिशा में है, किया गया कार्य पॉजिटिव रहेगा। और बल और विस्थापन एक दूसरे के, एक एक एग्जाम्पल और दूंगा इन सब का, लेकिन अभी तो समझ लीजिए। यदि बल और विस्थापन एक दूसरे के अपोजिट में है तो इनके बीच का कोण देखो एक सौ अस्सी डिग्री, और कॉस एक सौ अस्सी का मतलब होता है माइनस एक। तो मेरे भाई जब सौ माइनस एक से गुणा होगा तो फाइव किया गया कार्य ऋणात्मक होगा। समझ में आ गई क्या बात? सबसे टॉप क्वालिटी का टॉपिक है ये। समय लग रहा है, क्यों भाई? समय इसलिए लग रहा है कि यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बार बार इन चीजों को समझना है, बार बार इन चीजों को समझना है। शून्य कार्य सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सुनो कैसे, ये शून्य कार्य कब हो सकता है, कब कब शून्य कार्य हो सकता है, सुनो पहले तो ऐसे समझो। यहां पे ओके, यहां तक अच्छा। अब सुनो, जब बल और विस्थापन, बल और विस्थापन एक दूसरे के एक दूसरे के लंबवत हो, एक दूसरे के लंबवत हो। लंबवत का मतलब है मेरा भाई नब्बे डिग्री। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जब बल और विस्थापन के बीच नब्बे डिग्री का कोण हो, बल और विस्थापन के बीच, बताऊंगा कैसे आएगा ये कोण, ऐसा कोण बनेगा बताऊंगा भी। प्यारे विद्यार्थियों, जब बल और विस्थापन के बीच नब्बे डिग्री का कोण हो तो ऐसी स्थिति में किया गया कार्य शून्य होगा। बराबर उदाहरण देके समझा रहा हूं, सुनो। जब बल और विस्थापन एक दूसरे के लंबवत हो, कैसे हो? लंबवत हो, तो किया गया कार्य तो किया गया कार्य शून्य होगा मेरे भाई। उदाहरण समझा रहा हूं, पहले बात को समझने की कोशिश करती है। यदि बल और विस्थापन एक दिशा में है, किया गया कार्य पॉजिटिव आएगा। यदि बल और विस्थापन एक दूसरे के विपरीत दिशा में है, किया गया कार्य नेगेटिव आएगा। और बल और विस्थापन एक दूसरे के लंबवत है, लंबवत का मतलब है कि जब बल और विस्थापन के बीच नब्बे डिग्री का कोण बन रहा हो तो कार्य शून्य आएगा। कैसे आएगा सुनो थोड़ी देर के लिए। ये विस्थापन है इधर और बल है इधर, समझाऊंगा रुको। कोई वस्तु में विस्थापन इधर हो रहा है और बल नीचे की तरफ लग रहा है, बोलो इनके बीच का कोण कितना आ रहा है? नब्बे डिग्री आ रहा है सर। हाँ, उदाहरण दे रहा हूं, समझो बात को। जब बल और विस्थापन के बीच नब्बे डिग्री का कोण आएगा तो हमेशा कार्य शून्य होगा। कैलकुलेशन कर लो, यहां छोटी कैलकुलेशन कर रहा हूं। W बराबर एफ एस कॉस थीटा, दिख रहा है क्या? W बराबर एफ एस कॉस थीटा। मेरे प्यारे भाइयों, मैंने बल कितना लिया था? दस न्यूटन, विस्थापन दस मीटर, और कॉस थीटा तो है ही है, थीटा का मान इस बार नब्बे degree. Cos ninety, cos ninety, cos ninety, cos ninety का मान जीरो होता है। तो सुनो, W बराबर दस इंटू दस सौ, और कॉस नाइंटी, कॉस नाइंटी का मान जीरो, कॉस नाइंटी का मान जीरो प्यारे विद्यार्थियों, कॉस नाइंटी का मान जीरो। और जब भी कोई राशि जीरो से गुणा होगी, किया गया कार्य भी जीरो होगा। यहां और बता देता हूं शून्य कार्य के लिए।
देखो ऊपर एक बार और, W बराबर एफ एस कॉस थीटा। हमने बल को दस न्यूटन माना था, माना विस्थापन दस मीटर हो रहा है, कॉस थीटा का मान नब्बे डिग्री है, तो दस इंटू दस सौ, कॉस नाइन्टी का मान जीरो होता है मेरे भाइयों। तो बोलो किया गया कार्य फाइनली कितना हो जाएगा, जीरो। तो मेरे साथियों थोड़ी सी मेहनत तो करनी पड़ेगी आपको। फिजिक्स बायोलॉजी की इसी तरह नहीं है कि मानव शरीर के अंदर दो सौ छह हड्डियां होती है, सबसे लंबी हड्डी फीमर है, सबसे छोटी हड्डी स्टेपिस। पढ़ने वाली कहानी नहीं है। फिजिक्स को समय लगे लेकिन समझना पड़ेगा, कंसेप्ट पकड़ो। पहला प्रश्न मैंने बताया था, कार्य का पहला प्रश्न बहुत साधारण सा होगा। यदि प्रश्न में केवल आपको बल और विस्थापन दे रखा है, कोण की बात नहीं कर रहा वो, तो कुछ नहीं, कार्य बराबर हो जाएगा बल इंटू विस्थापन। बल और विस्थापन को गुणा कर देना, कार्य आ जाएगा। पहला प्रश्न तो साधारण सा था, पहला प्रश्न तो साधारण सा था कि बल और विस्थापन को गुणा कर देना, कार्य आ जाएगा। लेकिन जब बात कोण की आ गई तो आपको फॉर्मूला यूज करने का एफ एस कॉस थीटा का। तो अब सुनो, यदि बल और विस्थापन दोनों एक दिशा में है, किया गया कार्य पॉजिटिव रहेगा। यदि बल और विस्थापन एक दूसरे के अपोजिट में है, किया गया कार्य नेगेटिव आएगा। और मेरे सभी साथियों, यदि बल और विस्थापन के बीच नब्बे डिग्री का कोण बन रहा हो तो ऐसी स्थिति में किया गया कार्य शून्य होगा। इसका उदाहरण बताओ गुरुजी। इसका उदाहरण यह है, समझो, जैसे कोई वस्तु है, उसको मैं सिर पे रख के चल रहा हूं, समझना, किसी वस्तु को मैं सिर पे रख के चल रहा हूं, चल रहे हो आप, ठीक है सर, चित्र बना देता हूं एक हल्का सा, शून्य कार्य है पर देखो, किसी वस्तु को आप सिर पे रख के चल रहे हो, चल चलेंगे, इसमें क्या फर्क पड़ रहा है। किसी वस्तु को आप सिर पे रख के चल रहे हो, तो अभी आपका एक एक मिनट देखो, जैसे एक भाई है, किसी वस्तु को सिर पे रख के लेके जा रहा है, किसी वस्तु को सिर पे रख के लेके जा रहा है, तो समझो ये ऐसे आगे जा रहा है। तो मेरे भाई बात को समझना, पता है ये ऐसे आगे जा रहा है तो इस पर विस्थापन तो हो रहा है ऐसे, ये तो इसका विस्थापन है। कोई वस्तु सिर पे रख के जा रहा है तो ये तो इसका विस्थापन है। और पता है इस पे नीचे की ओर एक बल लगता है, उसका नाम है गुरुत्वीय बल, F बराबर एम जी आगे आएगा, F बराबर एम जी आ रहा है, धीरे धीरे आ रहा है। एक चैप्टर आ रहा है गुरुत्वाकर्षण, तो वहां पे हम एक तो बल साधारण एक बल का फॉर्मूला तो ये होता है F बराबर एम ए, द्रव्यमान इंटू त्वरण के गुणनफल को बल बोलते हैं। एक बल तो ये है, द्रव्यमान इंटू त्वरण से हम बल ज्ञात कर सकते हैं। जैसे कोई वस्तु है, उसका द्रव्यमान होगा और वेग में परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं, त्वरण। तो जब आपको द्रव्यमान और त्वरण दे रखा है तो इससे हम कह सकते हैं बल ज्ञात कर सकते हैं द्रव्यमान इंटू त्वरण से। लेकिन ये बल है गुरुत्वाकर्षण वाला बल, तो इसी बल को आपको पता है कोई भी वस्तु को आप ऊपर फेंकते हो तो वो वापस नीचे जा रही है, कोई भी वस्तु आप ऊपर फेंक रहे हो वो वापस नीचे जा रही है गुरुत्वीय बल की वजह से। तो ये गुरुत्वीय बल में यहां पर होता है F बराबर एम जी वाला। तो कोई वस्तु सिर पे वस्तु रख के जा रहा है तो ये तो इसका विस्थापन हो गया और इस पे नीचे की ओर एक बल लगेगा हमेशा, ये होगा उसका गुरुत्वीय बल एम जी। तो अब ध्यान से सुनो, देखो अब कोण चेक करो, ये विस्थापन रहा ये बल रहा, बोलो इनके बीच का कोण कितना आ रहा है, नब्बे डिग्री आ रहा है। तो बार बार कह रहा हूं, जब भी बल और विस्थापन के बीच नब्बे डिग्री का कोण बन जाए समझ लेना किया गया कार्य शून्य होगा। उदाहरण, एक व्यक्ति किसी वस्तु को सिर पर रखकर पांच मीटर विस्थापित हो रहा है, मतलब ये यहां से यहां चला गया, लेकिन बल कहां लग रहा है, नीचे की ओर, तो किया गया कार्य क्या होगा प्यारे विद्यार्थियों, शून्य होगा। ये है एक उदाहरण और, एक उदाहरण और जैसे समझ लो धनात्मक कार्य में उदाहरण और समझ लो, और एक एक उदाहरण इसमें भी समझ लो।
पहले तो शॉर्ट में बता दिया, यदि बल और विस्थापन दोनों एक दिशा में है तो इनके बीच कोण कितना रहता है, जीरो डिग्री। तो प्यारे विद्यार्थियों किया गया कार्य पॉजिटिव आएगा। दूसरा, यदि बल और विस्थापन एक दूसरे के अपोजिट में है तो इनके बीच का कोण एक सौ अस्सी डिग्री आएगा और किया गया कार्य नेगेटिव रहेगा। और बल और विस्थापन के बीच जब नब्बे डिग्री का कोण बन जाता है तो प्यारे विद्यार्थियों किया गया कार्य शून्य आएगा। उदाहरण नंबर पहला, एक कुली है प्यारे विद्यार्थियों, एक कुली है, किसी सामान को जमीन से उठा के सिर पे रख रहा है। किसी कुली ने कोई सामान जमीन से उठा के सिर पे रख लिया। ध्यान से सुनना, दो लाइन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे नीचे एक बैग रखा है, मैंने उस बैग को उठा के सिर पे रख लिया। व्यक्ति द्वारा वस्तु पर किया गया कार्य, लैंग्वेज सुनना, लैंग्वेज पकड़ो। व्यक्ति द्वारा वस्तु पर किया गया कार्य, ध्यान से सुनो, व्यक्ति द्वारा वस्तु पर किया गया कार्य। देखो कोई वस्तु है, उठा के मैंने सिर पे रख ली, तो सुनो मेरी बात को, बल भी ऊपर और विस्थापन भी ऊपर। तो प्यारे विद्यार्थियों ऐसी स्थिति में किया गया कार्य पॉजिटिव आएगा। भाई विस्थापन भी ऊपर और बल भी ऊपर की तरफ। यदि प्यारे विद्यार्थियों बल और विस्थापन दोनों एक दिशा में हो तो किया गया कार्य प्यारे विद्यार्थियों धनात्मक होगा। किया गया कार्य कैसा होगा? हाँ, बिल्कुल धनात्मक होगा। ठीक है, देखो बात को समझना, व्यक्ति द्वारा लाइन पकड़ना नहीं तो गड़बड़ी हो जाएगी, और जहां मैं बोलता हूं ना कि पकड़ना वहां पकड़ना। व्यक्ति द्वारा किया गया कार्य धनात्मक होगा। कैसे भाई? कोई व्यक्ति है, विस्ताप वस्तु भी ऊपर ला रहा है, मतलब विस्थापन भी ऊपर की तरफ और बल भी किधर लगा रहा है? ऊपर की तरफ, पांच न्यूटन बल। तो यदि बल और विस्थापन दोनों एक दिशा में है तो किया गया कार्य धनात्मक होगा। अब इसी प्रश्न को दूसरे तरीके से सुनना। कोई कुली है, ध्यान से सुनना, किसी वस्तु को कोई जमीन से उठा के सिर पे रख रहा है, कोई जमीन से उठा के सिर पे रख रहा है। बात को सुनना, एक कुली था, उसने किसी वस्तु को जमीन से उठा के सिर पे रख लिया। तो अब लैंग्वेज सुनना, गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा किया गया कार्य, ये दूसरी लैंग्वेज है। यहां दूसरे लैंग्वेज में दिया है गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा किया गया कार्य। प्यारे विद्यार्थियों अच्छे से समझना, यहां पे बोला था व्यक्ति द्वारा किया गया कार्य, व्यक्ति द्वारा किया गया कार्य, और यहां पे गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा किया गया कार्य। तो मेरे सभी साथियों ध्यान से सुनो, प्यारे विद्यार्थियों, ये वस्तु को ऊपर लेके गया, विस्थापन तो ऊपर की तरफ है, इसमें वस्तु नीचे से मैंने ऊपर उठाई, ये तो मेरा विस्थापन है। लेकिन गुरुत्वाकर्षण की बात कर रहा है तो गुरुत्वाकर्षण बल तो मैंने बताया ना, ये वस्तु है तो गुरुत्वाकर्षण बल हमेशा नीचे की ओर लगेगा, F बराबर एम जी। यहां नहीं बोला वो, क्या गुरुजी इसमें भी लग रहा है? हाँ इसमें भी लग रहा है, लेकिन प्रश्न ने बोला है कि व्यक्ति, आपको गुरुत्वाकर्षण नहीं बोला, वो प्रश्न कह रहा है कि व्यक्ति द्वारा किया गया कार्य बताओ। यहां वो कह रहा है कि गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा किया गया कार्य। तो जब गुरुत्वाकर्षण बल की बात आ गई तो आपको पता है गुरुत्वाकर्षण बल तो हमेशा कहां लगता है, नीचे की ओर। तो देखो विस्थापन ऊपर की ओर, वस्तु को ऊपर की ओर लेके आ रहा हूं, जबकि गुरुत्वाकर्षण बल नीचे की ओर। तो देखो दोनों एक दूसरे के अपोजिट में हो गए ना, विस्थापन तो ऊपर और गुरुत्वाकर्षण बल नीचे, तो एक दूसरे के अपोजिट में है। प्यारे विद्यार्थियों, जब बल और विस्थापन एक दूसरे के विपरीत दिशा में हो तो किया गया कार्य नेगेटिव आएगा। लैंग्वेज पकड़ लेना, नहीं तो मामला गड़बड़ा जाएगा। कहने गुरु प्रश्न पता ही को लगे, अरे प्रश्न तो जब पता लगेगा जब कोई चीज आपको समझ में आएगी। चीज को समझो अच्छे से, दो बार वीडियो को देखो, एक बार नहीं दो बार। पहला प्रश्न, एक व्यक्ति है किसी वस्तु को सिर जमीन से उठा के सिर पे रखता है, व्यक्ति द्वारा वस्तु पर किया गया कार्य धनात्मक होगा। एक दूसरा प्रश्न, एक व्यक्ति है किसी वस्तु को जमीन से उठा के सिर पे रखता है, गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा किया गया कार्य, प्यारे विद्यार्थियों वो नेगेटिव आएगा, क्योंकि जब गुरुत्वाकर्षण की बात कर रहा है तो गुरुत्वाकर्षण वाला बल देखना पड़ेगा, राइट। ये था कार्य के प्रकार। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, वीडियो को एक बार इतना तो कर दिया करो, इतना तो हक बनता है कि जब कोई चीज आपको दी जा रही है तो कम से कम वीडियो का लाइक करना तो आपका बनता है। साथ में जितना हो सके अपने जितने भी एजुकेशन ग्रुप है कम से कम उन एजुकेशन ग्रुप में तो आप इनको शेयर कर दीजिए, ताकि विद्यार्थी इसको देख सके, पढ़ सके और उनका कोई चीज़ यदि अच्छे से उनको समझ में जाए तो हो सके कि उनका एक प्रश्न सही हो जाए और वो उनके भविष्य के लिए काम में आ जाए। तो इतना सा आपसे है, एक लाइक आपका बनता है और साथ में इस वीडियो को एजुकेशन जो लिंक शेयर करने का निशान आता है तो जितने भी अपने एजुकेशन ग्रुप है उनमें आप इनको शेयर कर दीजिए। चलिए एक बहुत ही खास चीज मैं और आपको बताने जा रहा हूं, ध्यान से सुनो। एक टर्म्स और है, बहुत अच्छा शब्द है, कार्य शून्य किन किन स्थितियों में हो सकता है, इसको भी समझो। कार्य शून्य किन किन स्थितियों में हो सकता है। पहले तो पता चल गया कि कार्य तीन प्रकार के हो सकते हैं, धनात्मक भी हो सकता है, ऋणात्मक भी हो सकता है, शून्य भी हो सकता है। लेकिन अब जो बात आ रही है वो ये आ रही है कि शून्य कार्य कब कब हो सकता है, समझना। शून्य कार्य किन किन स्थितियों में किन किन स्थितियों में हो सकता है। बिल्कुल साधारण सी भाषा लिख रहा हूं। किन किन स्थितियों में कार्य शून्य हो सकता है, वो स्थिति बताओ सर। स्थिति नंबर पहली समझना, जब बल और विस्थापन जब बल और विस्थापन के बीच जब बल और विस्थापन के बीच नब्बे डिग्री का कोण हो तो किया गया कार्य शून्य होगा। पहली स्थिति अभी बताई थी मैंने। प्रिय विद्यार्थियों, यदि बल और विस्थापन के बीच नब्बे डिग्री का कोण है, ऐसे भी बोल सकते हैं इसको, बल और विस्थापन एक दूसरे के लंबवत हो। भाई नब्बे डिग्री के लिए लंबवत शब्द भी आएगा। पहली कंडीशन, जब बल और विस्थापन एक दूसरे के लंबवत हो या बल और विस्थापन के बीच नब्बे डिग्री का कोण हो तो किया गया कार्य शून्य हो सकता है। स्थिति नंबर एक। दूसरा कार्य शून्य कब हो सकता है, सुनिए। हमारे पास फॉर्मूला है कार्य बराबर F S cos theta, right बात। ये हमारा कार्य ज्ञात करने का फॉर्मूला है। अब सुनो, कार्य कब कब जीरो हो सकता है। दूसरी स्थिति, प्यारे विद्यार्थियों, यदि किसी वस्तु पे लगाया गया बल जीरो हो, अगर आप बल के मान को जीरो कर दो, अगर किसी वस्तु पर लगाया गया बल जीरो हो तो मुझे बताओ, इतना तो समझ पा रहे होंगे, यदि किसी वस्तु पे आप बल ही नहीं लगा रहे, अरे मेरा भाई जब आप बल ही नहीं लगाओगे तो किया गया कार्य शून्य होगा ही होगा। सुनो, देखो कोण कितना है, कितना भी हो, विस्थापन कितना भी हो, लेकिन जब ये सभी राशि जीरो से आके गुणे होगी, भाई बल कितना है जीरो, जब ये सभी राशि, जैसे इसका मान दस है, इसका मान पचास है, और जैसे वो राशि जीरो से आके गुणा होगी तो किया गया कार्य भी जीरो हो जाएगा। तो दूसरी स्थिति, प्रिय विद्यार्थियों, यदि किसी वस्तु पर बल शून्य हो तो ऐसी स्थिति में किया गया कार्य भी शून्य होगा। ठीक है, जैसे बात करें अंतरिक्ष में पिंडों की गति, दूसरा उदाहरण है। प्यारे विद्यार्थियों, अंतरिक्ष में पिंडों की गति, अंतरिक्ष में जो भी पिंड गति कर रहे हैं उन पर बल का मान प्यारे विद्यार्थियों जीरो होता है। जब बल ही जीरो होगा, उनके बीच में जो फोर्स है वो जीरो रहेगा, तो किया गया कार्य भी क्या रहता है उनका जीरो। तो अंतरिक्ष में पिंडों की जो गति है वो भी एक तरह से प्यारे विद्यार्थियों, वहां पे बल का मान जीरो होता है तो किया गया कार्य उन पे क्या रहता है जीरो। ऐसे समझ लेना, अगर किसी वस्तु पे बल जीरो है तो फाइनली किया गया कार्य भी क्या हो जाएगा जीरो। तीसरी स्थिति, प्यारे विद्यार्थियों समझो, हमारे पास कार्य का फॉर्मूला है एफ एस कॉस थीटा। कितनी बार लिख दिया यार, अब तो याद हो गया होगा। अब सुनो तीसरी स्थिति, यदि किसी वस्तु का विस्थापन जीरो हो, प्यारे विद्यार्थियों यदि किसी वस्तु में विस्थापन जीरो हो, अब कितना भी धक्का दे रहे हो वस्तु में विस्थापन नहीं हो रहा, वस्तु खिसक नहीं रही। यदि विस्थापन जीरो होगा, बल कितना भी लगा लो, कोण कितना भी हो, ये राशि कितनी भी हो, ये राशि कितनी भी हो, जब वो आके जीरो से गुणा होगी तो किया गया कार्य पूरा ही क्या हो जाएगा, जीरो। तो ऐसी स्थिति में भी कार्य क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यहां पर भी कार्य का मान कितना आएगा, जीरो है। जैसे एक सीधा सा उदाहरण आपको दे देता हूं। जैसे प्यारे विद्यार्थियों, कोई बड़ा सा पत्थर हो, आपके आसपास कोई पहाड़ हो, बड़ा सा पत्थर हो, और आप उस पर बल लगा रहे हो सौ न्यूटन, कितने भी कोण पर, कभी ऐसे लगा रहे हो, कभी ऐसे लगा रहे हो, पूरी इधर मन कर लिया, मतलब बल खूब लगा लिया गुरुजी, बल लगा लिया सौ न्यूटन लगा लिया गुरुजी, कोण भी चेंज कर कर देख लिया, कभी थीटा का मान दस डिग्री लगाया और कभी तीस डिग्री लगाया, कभी क्या लगाया, लेकिन वस्तु में विस्थापन नहीं हुआ सर, वस्तु खिसकी नहीं। अरे ये कितना भी ले लो, ये कितना भी ले लो, जब विस्थापन एस जीरो है तो पूरी राशि जब जीरो से आके गुणा होगी, जैसे ये माना सौ है, बल विस्थापन जीरो है, और ये कॉस कॉस थर्टी ले लो या कॉस साठ डिग्री ले लो, कॉस साठ एक बटे दो है होता है, तो कॉस साठ मान लो साठ ले रहा हूं, कॉस साठ, कॉस साठ का मान होता है एक बटे दो, तो ये एक बटे दो है, ये जीरो है, ये सौ है, तो बताओ कार्य का मान कितना आएगा, जीरो। तो फाइनली कहने का मतलब ये है मेरे प्यारे भाइयों, तीन स्थिति में कार्य शून्य मिलेगा। कौन कौन सी स्थिति? पहली, यदि बल और विस्थापन के बीच नब्बे डिग्री आ रहा है तो भी कार्य जीरो होगा। यदि बल शून्य है, यदि किसी वस्तु पे लगाया गया बल जीरो है तो कार्य भी जीरो होगा। और यदि किसी वस्तु का विस्थापन जीरो है, भले बल कितना भी लगा रहे हो लेकिन इस बार विस्थापन जीरो है, अगर विस्थापन जीरो है, इतनी में तो आप जानते होंगे किया गया कार्य भी जीरो होगा। बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। चलिए एक चीज और, अगर वीडियो में बिल्कुल बहुत मजा आ रहा हो ना तो शेयर कर देना यार, इतना सा काम जरूर कर देना। चलो एक लास्ट पार्ट देखिए प्यारे विद्यार्थियों, एक शब्द आ रहा है, सुना होगा, अभिकेंद्रीय बल। सब आ रहे यार, अब देखो टॉपिक एक साथ सभी के बारे में नहीं जान सकते। अभिकेंद्रीय बल अपनी भाषा में समझाऊं, कोई धागे में पत्थर बांध के आप घुमा रहे हो, किसी धागे में पत्थर बांध के आप घुमा रहे हो तो अंदर की तरफ जो बल लगता है ना वो होता है अभिकेंद्रीय बल। जैसे आप धागे में पत्थर बांध के घुमा रहे हो तो अंदर की तरफ जो बल लग रहा है वो बल है अभिकेंद्रीय बल। अब सुनो, जैसे ये कोई वृत्ताकार पथ है, ये इसका सेंटर है, समझने की कोशिश करना, ये इसका सेंटर है। अब कोई वस्तु यहां है तो ये इधर इस वेग से गति कर रही है और इस पे अंदर की तरफ लग रहा है अभिकेंद्रीय बल। जब भी कोई वस्तु वृत्ताकार पथ में गति करती है, सुनो, जब भी कोई वस्तु वृत्ताकार पथ में गति करती है तो उस पर अंदर की ओर एक बल लगता है, वो बल होता है अभिकेंद्रीय बल। ठीक है, ये कोई वस्तु है, कोई पिंड है, ये गति कर रहा है इसके, तो आप देखो इस पर बल जो है वो अंदर की तरफ लग रहा है अभिकेंद्रीय बल, सेंट्रीपीटल फोर्स, अभिकेंद्रीय बल। कौन सा बल हो गया ये? अभिकेंद्रीय बल, सेंट्रीपीटल फोर्स इसको हम नाम दे रहे हैं, सेंट्रीपीटल फोर्स। अब सुनो, अब बात यह है सेंट्रीपीटल फोर्स, अभिकेंद्रीय बल। अब सुनो, जब भी कोई वस्तु वृत्ताकार पथ पे गति करेगी, नोट करो लाइन को, जब भी कोई वस्तु वृत्ताकार पथ पे गति करती है तो उस पे अंदर की ओर एक बल लगता है, उसका नाम है अभिकेंद्रीय बल। तो आपसे पूछेगा ये ए बिंदु पर, ए बिंदु पर अभिकेंद्रीय बल के द्वारा वस्तु पर किया गया कार्य, लैंग्वेज ऐसे आएगी, अभिकेंद्रीय बल द्वारा किया गया कार्य, लैंग्वेज ऐसी होगी, लैंग्वेज पकड़ना, अभिकेंद्रीय बल द्वारा किया गया किया गया कार्य।
लैंग्वेज ये रहेगी, कौन से बल के द्वारा? देखो एक बार तो लैंग्वेज क्या आई थी, गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा किया गया कार्य, शब्द पकड़ना। यहां पर आता है अभिकेंद्रीय बल, ये जो कि अंदर की ओर लग रहा है वस्तु पर, तो अभिकेंद्रीय बल के द्वारा किया गया कार्य। अब सुनो, वस्तु ऐसे जा रही है यू, ये इसकी डायरेक्शन है, ये इसका विस्थापन है, और अभिकेंद्रीय बल अंदर की ओर है। तो बोलो मेरे भाई, इनके बीच का कोण कितना बना? नब्बे डिग्री। बार बार कह रहा हूं, जब भी बल और विस्थापन के बीच नब्बे डिग्री का कोण बन जाए, बल विस्थापन के बीच कितना कोण है? नब्बे डिग्री। जब भी बल और विस्थापन के बीच नब्बे डिग्री का कोण बन जाए, किया गया कार्य जीरो होगा। तो यहां पर किया गया कार्य कितना है? जीरो। अभिकेंद्रीय बल के द्वारा, अभिकेंद्रीय बल के द्वारा वस्तु पर किया गया कार्य कितना होगा? जीरो। चलो बी पॉइंट पे यहां देखते हैं, इस पॉइंट पे चेक करो एक बार। ये है इधर विस्थापन और अभिकेंद्रीय बल अंदर की ओर, अभिकेंद्रीय बल अंदर की ओर। फिर एक बार फिर देखो, बल और विस्थापन के बीच फिर एक बार नब्बे डिग्री का कोण बना है। जब भी बल और विस्थापन के बीच नब्बे डिग्री का कोण बने तो ये बी पॉइंट पर भी किया गया कार्य शून्य होगा। ये बी पॉइंट है, बी पॉइंट पर भी किया गया कार्य शून्य होगा। ऐसे ही एक सी पॉइंट ले रहा हूं, ये है सी पॉइंट, ये इसका विस्थापन है और अंदर की ओर है अभिकेंद्रीय बल। एक बार फिर से इनके बीच में नब्बे डिग्री का कोण बन रहा है, तो ये सी बिंदु पर किया गया कार्य भी कितना होगा? जीरो। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ऐसे इस पॉइंट पे देखता हूं तो विस्थापन इधर है और अभिकेंद्रीय बल अंदर की ओर है। एफ सी का मतलब है सेंट्रीपीटल फोर्स। तो एक बार फिर से इनके बीच में नब्बे डिग्री का कोण बना और किया गया कार्य जीरो। अब एक लाइन नोट करो, जब कोई वस्तु वृत्ताकार पथ पर गति करती है, नोट कर लो अच्छे से, जब कोई वस्तु, बहुत शानदार प्रश्न है, जब कोई वस्तु वृत्ताकार वृत्ताकार पथ पर गति करती है तो अभिकेंद्रीय बल द्वारा प्रत्येक बिंदु पर प्रत्येक बिंदु पर किया गया कार्य किया गया कार्य शून्य होगा। प्रत्येक बिंदु पर किया गया कार्य क्या होगा? शून्य होगा। मेरा भाई वो आपसे पूछेगा, एक पिंड है वृत्ताकार पथ में गति कर रहा है, पूछेगा ए बिंदु पर किया गया कार्य शून्य, बी बिंदु पर किया गया कार्य शून्य, सी बिंदु पर किया गया कार्य शून्य, डी बिंदु पर किया गया कार्य शून्य। एक ही सीधी सी बात है, जब भी कोई वस्तु वृत्ताकार पथ में गति करती है तो अभिकेंद्रीय बल द्वारा किया गया कार्य शून्य होगा। ग्रहों की गति, प्यारे विद्यार्थियों, जैसे हमारी ये पृथ्वी है और पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा चक्कर लगा रहा है, लगा रहा है नहीं? वृत्ताकार पथ में चक्कर लगा रहा है या नहीं लगा रहा है? तो मेरे भाई बता कि चंद्रमा के द्वारा किया गया कार्य शून्य होगा, क्योंकि आपको पता है जब भी कोई वस्तु वृत्ताकार पथ में गति करती है तो अभिकेंद्रीय बल की वजह से किया गया कार्य कितना होता है? शून्य। जैसे ये सूर्य है और इस सूर्य के हमारी जो पृथ्वी है ये चक्कर लगा रही है वृत्ताकार पथ पर, तो प्यारे विद्यार्थियों अभिकेंद्रीय बल की वजह से वस्तु द्वारा, पृथ्वी द्वारा किया गया कार्य कितना होगा? जो शून्य। तो सीधी सी बात यह है, जब भी कोई वस्तु वृत्ताकार पथ में गति करती है तो प्रत्येक बिंदु पर किया गया कार्य शून्य होगा, हर बिंदु पर। जैसे मान लें कोई एथलेटिक्स है, खिलाड़ी है, कोई वृत्ताकार पथ में चक्कर लगा रहा है, तो आपसे पूछेगा बिंदु ए पर किया गया कार्य शून्य, सी पर किया गया कार्य, हर बिंदु पर किया गया कार्य क्या होगा? शून्य होगा। बोलो बात समझ में आई या नहीं आई? क्लास भले ही लंबी हो जाए लेकिन पॉइंट तो एक ही है, कार्य। कितने सारी चीजें मैंने बताई है, नोट कर लेना यार। लोग दस मिनट, बीस मिनट, पच्चीस मिनट कार्य पढ़ाते हैं, हर पॉइंट समझाने की कोशिश कर रहा हूं। तो प्यारे विद्यार्थियों, जब भी कोई वस्तु वृत्ताकार पथ में गति करती है तो अभिकेंद्रीय बल द्वारा वस्तु पर किया गया कार्य शून्य होगा। चलो एक और एक चीज और, जैसे ये खिलौना है, एक खिलौना है भाई और एक बालक इस खिलौने पर दो न्यूटन बल लगा रहा है और ये खिलौना पांच मीटर विस्थापित हो रहा है। समझना मेरी बात को। एक गाड़ी नहीं होती है खिलौना, जैसे उसके धागा बांध दिया तो जैसे उसके धागा बांध दिया तो जैसे अपन इसको ऐसे खींचते ही हो तो खिलौने को खींच रहे तो ये तो बल है, खींचेंगे नहीं ऐसे ही, थोड़ा ऊपर धागे को ऊपर करके यूं, तो ये तो इसका बल हो गया दो न्यूटन और ये इसका विस्थापन हो गया पांच मीटर। ठीक है, प्रश्न में दिया है एक बालक है किसी खिलौने पर दो न्यूटन बल लगाकर पांच मीटर विस्थापित करता है। इनके बीच का कोण दे रखा है इस बार, इनके बीच का कोण साठ डिग्री दे रखा है। बल और विस्थापन के बीच का कोण कितना है? साठ डिग्री। तो प्रिय विद्यार्थियों, इस बालक के द्वारा इस वस्तु पर किया गया कार्य कितना होगा? बालक के द्वारा इस वस्तु पर किया गया कार्य कितना होगा? तो देखो, बल दे रखा है दो न्यूटन, कोई परेशानी। विस्थापन दे रखा है पांच मीटर, कोई दिक्कत। इनके बीच का कोण साठ डिग्री दे रखा है। तो खिलौने को खींच रहा है बालक, तो कार्य की गणना करो। कोण आ गया तो F और एफ एस कॉस थीटा से सॉल्व कर दो यार। किया गया कार्य, बल कितना है दो, विस्थापन कितना है पांच, कॉस थीटा का मान साठ डिग्री दे रखा है। किया गया कार्य पांच इंटू दो दस, कॉस सिक्सटी का मान एक बटे दो होता है। सही है क्या बात? कॉस साठ डिग्री, कॉस साठ डिग्री का मान होता है एक बटे दो। ठीक है, तो मेरा भाई किया गया कार्य काट देना इसको पांच बार, किया गया कार्य पांच जूल होगा। तो इस बालक द्वारा इस खिलौने पर किया गया कार्य पांच जूल होगा। समझ में आई ना? बल और विस्थापन, बल दे रखा है, विस्थापन दे रखा है, उनके बीच का कोण दे रखा है, किया गया कार्य कितना होगा? पांच जूल, राइट। इससे सरल क्या होगा यार? बल दे रखा है, विस्थापन दे रखा है, बीच का कोण दे रखा है, सूत्री तो टेकना था, W बराबर एफ एस कॉस थीटा, इससे कर देना प्रश्न को। और भी सुनो, Railway वाले विद्यार्थी बार बार देखना वीडियो को, REET में प्रश्न पूछा जाता है यहां से, पटवार, REET, S S C, steno, हर जगह प्रश्न पूछा जाता है इससे। एक छोटा सा लास्ट प्रश्न और लास्ट क्वेश्चन ये रहेगा, और शानदार प्रश्न, ऐसा नहीं छोटा मोटा प्रश्न नहीं, एक बहुत ही शानदार प्रश्न। देखिए अब आपको मैं लास्ट बार यहां पे लिख देता हूं। एक तो पहला कार्य W बराबर बल इंटू विस्थापन, कोण नहीं, बिना कोण वाला। यदि आपसे बोलेगा किसी वस्तु पर दस न्यूटन बल लगाया है और वस्तु में दस मीटर का विस्थापन हुआ है, किया गया कार्य, कोण नहीं दे रखा, तो बल और विस्थापन को गुणा कर देना, कार्य ज्ञात हो जाएगा। दूसरा कार्य बराबर, दूसरा सूत्र हमने लिखा है एफ एस कॉस थीटा, मतलब कहीं ना कहीं बल और विस्थापन के बीच कोण देगा। अभी मैंने एक खिलौना वाला प्रश्न करवाया है। और एक तीसरा प्रश्न W बराबर एम जी एच, ये फॉर्मूला कब लगाना है? ये फॉर्मूला लगाना है गुरुत्वीय बल के विरुद्ध किया गया कार्य, किया गया कार्य। इसको समझो, इसका मतलब यह है, समझो गुरुत्वीय बल, किसी भी वस्तु को आप ऊपर फेंक रहे हो वो वापस नीचे आ रही है, किसी वस्तु को आप ऊपर फेंक रहे हो वो वापस नीचे जा रही है, कौन से बल की वजह से? गुरुत्वीय बल की वजह से। तो गुरुत्वीय बल नीचे की ओर, F बराबर एम जी, गुरुत्वीय बल हमेशा नीचे की ओर, F बराबर एम जी। तो प्यारे विद्यार्थियों ध्यान से सुनो, कोई पुस्तक है, कोई थैला है, बात समझना। कोई वस्तु को हमने पृथ्वी सतह से उठाकर दो मीटर की ऊंचाई पर लेके आ गए। सुनो, किसी वस्तु को पृथ्वी सतह से उठाकर हम दो मीटर की ऊंचाई पर लेकर आ गए। ऊंचाई कितनी? दो मीटर। गुरुत्वीय बल, अरे ध्यान से समझो, फिक्स है, गुरुत्वीय बल हमेशा नीचे की ओर लगेगा, लग रहा है ये तो पक्की बात है, और वस्तु को आप लेके आ रहे हो ऊपर की ओर। प्रश्न बोलेगा गुरुत्वीय बल के विरुद्ध किया गया कार्य, तो वहां पर आपको कार्य की गणना कैसे करनी है? W कार्य ज्ञात करना है। द्रव्यमान, वस्तु का द्रव्यमान देगा वो, जैसे दस किलोग्राम दे देगा वो, दस किलोग्राम द्रव्यमान दे देगा, दस किलोग्राम की वस्तु है। जी गुरुत्वीय त्वरण अभी आ रहा है आगे, गुरुत्वीय त्वरण जी का मान होता है नौ पॉइंट आठ मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर पृथ्वी सतह पर। पृथ्वी सतह का मान है ये, फिक्स नहीं होता है ये, ये पृथ्वी सतह का मान है। चंद्रमा पे अलग, ऊपर अलग, बदलेगा ये मान। लेकिन ये जो नौ पॉइंट आठ है ना, फिर कह रहा हूं फिक्स नहीं है मान। हाँ, गणना के लिए आप नौ पॉइंट आठ ले सकते हो, लेकिन जी का मान बदलता है, फिक्स नहीं होता है। तो जी का मान पृथ्वी सतह पे बात चल रही है, नौ पॉइंट आठ ले लेना। और ऊंचाई, कितनी ऊंचाई पे लेके आए हो वस्तु को? दो मीटर की ऊंचाई पर, दो मीटर की ऊंचाई से गुणा कर देना। तो प्यारे विद्यार्थियों, दो किलोग्राम की वस्तु को या दस किलोग्राम की वस्तु को पांच मीटर की ऊर्ध्वाधर ऊंचाई तक उठाते हैं तो किया गया कार्य कितना होगा? जी का मान वो आपको दे देगा प्रश्न में। गुरुत्वीय बल के प्रभाव में किया गया कार्य। तो तीन प्रश्न है, W बराबर बल इंटू विस्थापन पहला प्रश्न, दूसरा प्रश्न उनके बीच का कोण का आएगा, और तीसरा प्रश्न W बराबर एम जी एच। बहुत ज्यादा यूज होगा ये फॉर्मूला, एक बार बड़े अक्षरों में लिख के जा रहा हूं, W बराबर एम जी एच, ये फॉर्मूला बहुत जगह यूज होगा आगे, और इसको याद रखना। कार्य की गणना इस फॉर्मूले से हो। M क्या है? ये है गुरुजी वस्तु का द्रव्यमान कितना है, ये किलोग्राम में लेना पड़ता है। G है गुरुत्वीय त्वरण, गुरुत्वीय त्वरण है, इसका मान पृथ्वी सतह पे नौ पॉइंट आठ मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है पृथ्वी सतह पर। और H है कि वस्तु को आप कितनी ऊंचाई पर उठा रहे हो। ये फॉर्मूला दिमाग में हमेशा होना चाहिए। ये ऊर्जा में भी काम में आएगा, तो ये शक्ति में भी काम में आएगा, ये हर जगह काम में आएगा। W बराबर एम जी एच, ध्यान रखना, इन सबसे ज्यादा ये फॉर्मूला काम में आएगा। जब भी W मिले ना, कहीं ना कहीं तुम्हारे दिमाग में एम जी एच आ जाना चाहिए कि गुरु W बराबर एम जी एच होता है। कब? जब किसी वस्तु को पृथ्वी सतह से उठाकर हम ऊपर लाते हैं, जब किसी वस्तु को पृथ्वी सतह से उठाकर ऊपर लाते हैं तो गुरुत्वीय बल के विरुद्ध किया गया कार्य। गुरुत्वीय बल हमेशा नीचे की ओर लगता है। कोई भी वस्तु को आप ऊपर फेंक रहे हो वो वापस नीचे आ रही है गुरुत्वीय बल की वजह से। तो गुरुत्वीय बल हमेशा नीचे की ओर और वस्तु को आप ला रहे हो ऊपर की ओर।
तो गुरुत्वीय बल के विरुद्ध किया गया कार्य W बराबर एम जी एच। तो प्रिय विद्यार्थियों, मैंने कोई भी प्रश्न नहीं छोड़ा। अगर कार्य में से प्रश्न आया तो हंड्रेड परसेंट आपका सही हो जाएगा। लेक्चर पूरा लंबा लिया है मैंने, कोई डिस्टरबेंस नहीं, अच्छे से नोट कर लेना अपनी कॉपी के अंदर और कार्य से आए हुए हर प्रश्न को सॉल्व करके देख लेना, एक भी प्रश्न आपका गलत नहीं होगा। तो अगली वीडियो ऊर्जा, लंबा कंसेप्ट है, कम से कम दो से तीन घंटे की क्लास ऊर्जा के ऊपर रहेगी और लास्ट में शक्ति। जितने भी numerical group D, N T P C, railway, assistant loco pilot में लगभग दो सौ से तीन सौ प्रश्न कार्य ऊर्जा शक्ति से आए है, उसकी पी डी एफ में भेज दूंगा, उसको पूरी को सॉल्व करना है आपको। Thank you, धन्यवाद विद्यार्थियों। और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए और जो विद्यार्थी एप्लीकेशन पे नहीं आए हैं, मेरा आपसे इतना सा निवेदन है कि आप मेरी एप्लीकेशन पे आए डाबरा क्लासेज पर, और वहां से आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी पढ़ सकते हो। Thank you, धन्यवाद विद्यार्थियों।